Welcome to the session. आज एक बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक पर मैं आपसे बात करूँगा। करंट अफेयर्स का ये टॉपिक है और खबरों में अक्सर ये चल रहा है और अलग-अलग डिबेट्स में, अलग-अलग डिस्कोर्सेज में, पेपर्स में भी इस टॉपिक के ऊपर कुछ ना कुछ चीजें आ रही हैं। भारत के संविधान में 127वां संशोधन इसी साल किया गया था। मार्च के महीने में लोकसभा में ये बिल पास हुआ था और उसके बाद साधारण बहुमत का था, कोई फेडरल स्ट्रक्चर को ये चेंज नहीं कर रहा था, तो साधारण बहुमत से लोकसभा और राज्यसभा में ये पास कर दिया गया। क्या था भारत का संविधान का 127वां संशोधन, ये भी आप देखेंगे। और कुछ एक इस मेन टॉपिक के अंदर कुछ सब टॉपिक्स भी हैं, उन पर भी आप उनको ध्यान से नोट करेंगे। तो संविधान का 127वां संशोधन विधेयक 2021 में राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े वर्गों की अपनी सूची तैयार करने के लिए अनुमति देता है। ये चीज आप ध्यान रखेंगे, यानी कि सोशल और एजुकेशनल जो बैकवर्ड क्लासेस हैं, आप जानते हैं कि हमारे देश में जो रिजर्वेशन की व्यवस्था है वो जातिगत है और जातियों का विभाजन जो हुआ है वो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से था अभी तक एस सी, एस टी और ओबीसी में। जनरल कैटेगरी में जो इकोनॉमिकली वीकर क्लास आई है वो फाइनेंशियल बेसिस पर, इकोनॉमिकल बेसिस पर वो आरक्षण की व्यवस्था की गई। तो अब क्योंकि ओबी, ओबीसी, एससी और एसटी में जो जातिगत विभिन्नताएँ हैं या जो हम कहें ऑन रिकॉर्ड जो रिजर्वेशन है वो सामाजिक और शैक्षिक रूप से पिछड़े के आधार पर थी। इसकी जो अभी तक सूची निर्धारित होती वो थी वो राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित होती थी और वह in consultation with the National Commission for Backward Classes, जो कि पिछड़े वर्ग के लिए संविधान के अनुच्छेद 338 ए में जो आयोग बनाया गया, पिछड़ा वर्ग आयोग, जिसको कि कॉन्स्टिट्यूशनल वैलिडिटी यानी कि संवैधानिक जो दर्जा है वो 2018 में मिला था, उसके तहत ये सूची जारी होती थी उनके कंसल्टेशन के साथ, और राष्ट्रपति को यह अधिकार दिया गया था कि वह ये सूची जारी करेंगे। लेकिन संविधान के 127वें अनुच्छेद, 127वें हम कह सकते हैं, अ, अमेंडमेंट के द्वारा, संशोधन के द्वारा अब राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को भी यह अधिकार दे दिया गया है कि वह अपने राज्य में अलग-अलग बेनिफिट्स के लिए, अलग-अलग पॉलिसी इंप्लीमेंटेशन के लिए अपने राज्यों में सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्ग के लोगों का निर्धारण कर सकते हैं। तो ये बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज हुई है, पॉलिटिकल नजरिए से भी हमारे देश में इंपॉर्टेंट है और एग्जाम के हिसाब से आपके लिए भी बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। केंद्र सरकार अपनी सूची अलग निकालेगा, लेकिन वो सेंट्रल पर्पस से होगी, वो केंद्र सरकार अपने स्तर पर करेगी। राज्य, इसके अलावा राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, ध्यान रखिएगा दोनों कैटेगरी के स्टेट इसमें शामिल हैं, जो हमारे मेजर स्टेट हैं, राज्य हैं बेसिकली, जैसे कि हिमाचल प्रदेश, राजस्थान, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, बिहार, इस तरीके के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, जैसे कि आपका जे एंड के है या फिर यूनियन टेरिटरी और जो है हमारे देश में दादरा नगर हवेली, गोवा, इस तरीके के वह अपने अपने राज्य में बना सकते हैं। अब इसमें एक और बहुत महत्वपूर्ण पॉइंट आप देखिए, एनबीसीसी के साथ परामर्श। एनबीसीसी का फुल फॉर्म है national commission, NCBC national commission for backward classes. अनुच्छेद 338 बी में यह बनाया गया केंद्र और, और राज्य सरकारों को सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को प्रभावित करने वाले सभी प्रमुख नीतिगत मामलों पर एनबीसीसी से परामर्श करने का आदेश देता है। यानी कोई भी राज्य सरकार या फिर केंद्र सरकार अगर अपने राज्य में शैक्षिक, शैक्षणिक और सामाजिक रूप से पिछड़ों के लिए कोई पॉलिसी बनाना चाहती है, कोई नीति बनाना चाहती है, तो एन, एनसीबीसी से आपको कंसल्ट करना है। लेकिन ये जो विधेयक है, एक सौ सत्ताईसवां जो आपका अनुच्छेद, एक सौ सत्ताईसवां जो संशोधन है, जो कि आर्टिकल 338 बी को अमेंड करता है, वो ये कहता है कि विधेयक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों की सूची तैयार करने से संबंधित मामलों के लिए इस आवश्यकता से छूट देता है। यानी states and union territories are exempted for consultation, the mandatory consultation with the with the NCBC. यानी कि अब उनको जरूरत नहीं है, कोई मैंडेटरी नहीं है, अगर वो चाहें तो कर सकते हैं, ना चाहें तो अपने स्तर पर भी इस तरीके की सूची जारी कर सकते हैं। तो एग्जामिनर आपको यहाँ से पकड़ सकता है, वो आपको इस तरीके से क्वेश्चन दे सकते हैं कि 127 में अनु जो है वो संशोधन के द्वारा ये ये एक विधेयक लाया गया, इसमें से कौन कौन से इसमें मुख्य बातें हैं। तो वहाँ पर अगर वो आपको ये पॉइंट दे देंगे कि विधेयक इस बात की अनुमति नहीं देता कि राज्य एनसीबीसी से परामर्श ना करें, या अनुमति देता है कि वे छूट भी है उनको कि वो एनसीबीसी से परामर्श ना भी करें तो काम चल जाएगा, इस तरीके के ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस में आपको वो पकड़ सकता है। तो मुख्य बात एक सौ सत्ताईसवां संविधान संशोधन है, आर्टिकल 338 बी, 338 बी, जो कि संबंधित है एनसीबीसी यानी national commission for backward classes से, उसमें ये चेंजेस करता है। चेंजेस ये है कि के-, केंद्र सरकार के अलावा अब राज्य सरकारें और केंद्र शासित प्रदेश सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े वर्गों को प्रभावित करने वाले नीतिगत मसलों पर अपनी खुद की एक लिस्ट ओबीसी की जारी कर सकते हैं। That's all for the session friends. इसी तरीके के बाकी सेशंस के लिए आप लोग Examrace Hindi को जरूर subscribe करिए। डेली इंपॉर्टेंट सेशंस यहाँ पर अपलोड होते हैं। Thank you.